स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपने YouTube channel Education point पर। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे Class 12 की Physical education का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है खेलों में परीक्षण तथा मापन। यही इस चैप्टर का पार्ट नंबर थ्री है। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमने पहले वाले पार्ट में पढ़ा था क्रॉस वेबर परीक्षण, ठीक है दोस्तों, अगर वह आपने नहीं देखा है तो आप उसे देख लीजिए, ठीक है। अब चलिए देखते हैं हम गामक पुष्टि का अर्थ। दोस्तों, हमें इसमें करना है कि गामक पुष्टि क्या होती है, गामक पुष्टि को मापने का क्या फॉर्मूला है, ठीक है दोस्तों, और गामक पुष्टि का परीक्षण किस प्रकार से किया जा सकता है। तो जो गामक पुष्टि है उसका अर्थ क्या है, चलिए देखते हैं हम। किसी व्यक्ति द्वारा शारीरिक क्रियाओं या गतिविधियों को करने की योग्यता गामक पुष्टि कहलाती है। दोस्तों, किसी भी व्यक्ति के द्वारा शारीरिक क्रियाओं या गतिविधि, मतलब कि जो शारीरिक क्रियाएं होती हैं या फिर जो गतिविधि होती है उनको करने की जो योग्यता होती है किसी व्यक्ति के अंदर, उसी को गामक पुष्टि कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। किसी शारीरिक क्रियाओं और गतिविधि को करने की योग्यता को किसी व्यक्ति के अंदर करने की योग्यता को क्या कहा जाता है, गामक पुष्टि कहा जाता है। AAPHER गामक पुष्टि परीक्षण। दोस्तों, जो गामक पुष्टि है उसे नापने के लिए क्या किया जाता है, AAPHER गामक पुष्टि परीक्षण किया जाता है। चलिए देखते हैं ये क्या होता है। दोस्तों, जो अफर अफर्ड होता है ये, ठीक है दोस्तों, अफर नहीं अफर्ड, अफर्ड गामक पुष्टि परीक्षण। तो ये अफर्ड, इसकी जो अफर्ड है उसकी जो फुल फॉर्म है, चलिए क्या होती है देखते हैं। AAPHERD, A A P H E R D, AAPHERD, ठीक है दोस्तों, अर्थात अमेरिकन, दोस्तों ए से American, American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance, ठीक है दोस्तों, यह इसकी क्या फुल फॉर्म है। चलिए अब देखते हैं ये क्या है। अफर, दोस्तों इसे अफर भी बोला जा सकता है और अफर भी। अफर परीक्षण एक ऐसा गामक पुष्टि परीक्षण है जिसका मुख्य उद्देश्य शारीरिक पुष्टि को मापना है। दोस्तों, जो अफर परीक्षण है उसका जो उद्देश्य है वो क्या है, वो है शारीरिक पुष्टि को मापना, ठीक है दोस्तों, यह एक गामक परीक्षण है। चलिए दोस्तों देखते हैं हम अफर्ड यूथ फिटनेस टेस्ट की विधि, ठीक है दोस्तों, यही AAPHER गामक परीक्षण भी कहा जा सकता है इसे और अफर्ड यूथ फिटनेस टेस्ट, ठीक है दोस्तों। चलिए उसकी विधि क्या होती है, किस प्रकार से इसे किया जा सकता है। तो इसमें सबसे पहले हम देख सकते हैं पुल अप्स लड़कों के लिए। दोस्तों अभी इतना ही देखेंगे हम, पुल अप्स लड़कों के लिए। दोस्तों पुल अप्स लड़कों के लिए में क्या किया जाता है कि जो परीक्षार्थी होता है वह क्या करता है, इस परीक्षण विधि में क्या किया जाता है, जो परीक्षार्थी को क्या किया जाता है, हॉरिजॉन्टल बार पर लटकने के लिए कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। और जो परीक्षार्थी इसमें लटकता है उसे बिना रुके लटकने के लिए कहा जाता है, पुल अप्स लगाने के लिए कहा जाता है बिना रुके, ठीक है दोस्तों, हॉरिजॉन्टल बार पर। और फिर क्या होता है दोस्तों, जो परीक्षार्थी होता है उसे क्या करना होता है, अपनी भुजाओं के बल से, मतलब जो उसकी भुजाएँ होती है उनके बल से क्या करना होता है, उसे ऊपर उठना होता है और जो हॉरिजॉन्टल बार होता है उसके ऊपर क्या करना होता है, अपनी ठोड़ी रखनी होती है, ठीक है दोस्तों। और फिर इसी प्रकार से उसे बार बार यह दोहराना होता है। दोस्तों, अगर वह जितनी बार इसे जितनी बार पुलअप्स लगाता है उतने ही उसे अंक दे दिए जाते हैं। अब हम इसे एक पिक्चर के द्वारा देखते हैं। देखिए दोस्तों, जो इसमें ये क्या है, ये एक लड़का है, इसे जो इसे क्या बोला जाता है, इसे हॉरिजॉन्टल बार बोला जाता है। इसमें क्या किया जाता है, लड़के को अपने लड़के को हॉरिजॉन्टल बार पर लटकने के लिए कहा जाता है और फिर क्या किया जाता है, और इसे पुलअप्स लगाने होते हैं इसमें, और अपनी भुजाओं के बल से इस लड़के को क्या करना होगा, परीक्षार्थी को क्या करना होगा, जो अपने आप को ऊपर उठाना होगा, मतलब यहाँ तक उठाना होगा, और जो उसकी ठोड़ी है इस हॉरिजॉन्टल बार के ऊपर होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। उसे ऊपर उठाना है अपने शरीर को और हॉरिजॉन्टल बार के ऊपर अपनी ठोड़ी लगानी है और इस प्रक्रिया को बार बार दोहराना है, ठीक है दोस्तों। जितनी बार वह दोहराएगा उतने उसे अंक दे दिए जाएँगे, ठीक है दोस्तों। ये आपको समझ में आ गया होगा। यह पूरा क्या था, पुल अप्स लड़कों के लिए। अब देखते हैं तथा फ्लेक्स्ड आर्म हैंग लड़कियों के लिए। दोस्तों हमने लड़कों वाला तो देख लिया, अब लड़कियों वाला देखते हैं, फ्लेक्स्ड आर्म हैंग लड़कियों के लिए। इसे हम एक पिक्चर के द्वारा समझते हैं। दोस्तों इसमें क्या किया जाता है, जो लड़की होती है, मतलब जो परीक्षार्थी होती है, उसे क्या, उसके उसकी समान हाइट वाला, उसकी समान ऊंचाई वाला जो हॉरिजॉन्टल बार होता है वह दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। हॉरिजॉन्टल बार क्या होना चाहिए, जो परीक्षार्थी है उसकी समान ऊंचाई जितना होना चाहिए, ठीक है दोस्तों, लगभग उसके समान ऊंचाई जितना होना चाहिए। फिर क्या कहा जाता है, फिर कहा जाता है कि वह अपने शरीर को ऊपर उठाए, उस पर लटके, जो हॉरिजॉन्टल बार है उस पर लटके और अपने शरीर को ऊपर उठाए, और जो और फिर जो हॉरिजॉन्टल बार है उसके ऊपर अपने ठोड़े लगाए, जिस प्रकार से लड़की लगा रही है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। और उसे इसी अवस्था में रहने के लिए कहा जाता है। जितने सेकंड तक वह इस अवस्था में रहती है, जैसे ये लड़की यहाँ पर लटकी हुई है और अपनी ठोड़ी को ऊपर लगाए हुए हॉरिजॉन्टल बार के ऊपर, तो इसी अवस्था में जितनी देर तक यह परीक्षार्थी रहती है उतने जो सेकंड होते हैं वह नोट कर लिए जाते हैं, ठीक है दोस्तों, नोट कर लिए जाते हैं और उसी के हिसाब से क्या दिए जाते हैं, अंक दिए जाते हैं। दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब देखते हैं फ्लेक्स्ड लेग सिटअप्स। दोस्तों यह जो AAPHER टेस्ट है, AAPHER यूथ फिटनेस टेस्ट है, उसमें दूसरा है फ्लेक्स्ड लेग सिटअप्स। यह भी एक परीक्षण करवाया जाता है परीक्षार्थी से, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं इसे पिक्चर के द्वारा। दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें जो परीक्षार्थी है उसे लेटने के लिए कहा जाता है और उसे यह निर्देश दिया जाता है कि वह अपने घुटनों को इस प्रकार मोड़े कि जो उसकी एड़ियाँ हैं, एड़ियाँ क्या होती है, ये वाला हिस्सा पैर से का जो पिछला हिस्सा होता है, तो जो एड़ियाँ हैं वह नितंबों से सटी हुई हो, मतलब जहाँ पर नितंब है उसी, उसी स्थान पर क्या होनी चाहिए, एड़ियाँ होनी चाहिए, उसी के सामने एड़ियाँ होनी चाहिए। और नितंबों की और एड़ियों की जो दूरी है आपस में 12 इंच से अधिक होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। और फिर जो फिर फिर जो एग्जामिनर होता है वह निर्देश देता है परीक्षार्थी को और परीक्षार्थी को निर्देश देता है सिटअप्स लगाने के लिए, ठीक है दोस्तों, इसी अवस्था में सिटअप्स लगाने के लिए। और जो एग्जामिनर होता है वह एक मिनट तक, एक मिनट तक नोट करता है कि इस व्यक्ति ने कितनी सिटअप्स लगाई है, उसी के आधार पर अंक दे दिए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगला है शटल रन। दोस्तों इसे शटल दौड़ भी कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। इसमें क्या किया जाता है, इसमें एक लकड़ी के गुटके लिए जाते हैं, दो लकड़ी के गुटके लिए जाते हैं और जिसके टू इंटू में टू इंटू में फोर इंच क्या होने चाहिए, गुटके होने चाहिए, ठीक है दोस्तों। टू इंटू में टू इंटू में फोर इंच के गुटके होने चाहिए। और उसे क्या किया जाता है, एक समान मैदान होता है, समतल मैदान होता है और उसके दोनों तरफ क्या किया जाता है, समतल जो लाइन लगा दी जाती है, समतल रेखा खींच दी जाती है। समतल मतलब क्या होता है, एक समान। तो दोनों मतलब कि मान लीजिए ये मैदान है तो इसके इस हिस्से में भी लाइन है और इसके इस हिस्से में भी लाइन है और उतनी ही लंबी लाइन है जितनी कि इस हिस्से में है, ठीक है दोस्तों। और फिर क्या किया जाता है, एक रेखा के पीछे जो परीक्षार्थी होता है उसे खड़ा कर दिया जाता है और उसी के सामने जो दूसरी रेखा है उसके पीछे दो गुटके रख दिए जाते हैं, लकड़ी के दो गुटके रख दिए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। और फिर क्या किया जाता है, फिर जो परीक्षार्थी है उसे निर्देश मिलते ही वह दौड़ना शुरू करता है और वहां से पहले बहुत जितनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी दौड़कर वह मैदान के दूसरी तरफ जाता है जहां पर गुटके रखे गए हैं। वहां से एक लकड़ी का गुटका लेकर अपने प्रारंभिक स्थान पर आ जाता है, ठीक है दोस्तों, और वहां पर उस गुटके को रख देता है और फिर जल्दी से वह दूसरे गुटके को लेने के लिए दौड़ता है और फिर दूसरे गुटके को उठाकर वह क्या करता है, प्रारंभिक स्थिति, प्रारंभिक स्थान पर रख देता है लाकर। और उन दोनों में से मतलब जो पहले जो गुटका लाया गया है लकड़ी का और जो बाद में जो गुटका लाया गया है लकड़ी का, उन दोनों में से यह देखा जाता है कि परीक्षार्थी ने कौन से गुटके को लाने में कम समय लिया है, तो उस कम समय को, परीक्षार्थी के उस कम समय को क्या मान लिया जाता है, उसका स्कोर मान लिया जाता है, ठीक है दोस्तों। इसे हम एक पिक्चर के द्वारा समझते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें क्या किया गया है, इसमें जो यह एक मैदान है, इसमें क्या किया गया है, इसमें इस मैदान में दो समतल लाइन लगा दी गई है, दो समतल रेखा खींच दी गई है आमने सामने, यहाँ पर भी लाइन है और यहाँ पर भी लाइन है, ठीक है दोस्तों। जो परीक्षार्थी होता है स्टार्टिंग में वो कहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है और इस रेखा के पीछे दो गुटके रख दिए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। और फिर परीक्षार्थी को निर्देश मिलते ही वह दौड़ना शुरू करता है और यहाँ तक आता है और एक गुटके को उठाकर वापस वहां पर रख देता है जहां से उसने शुरू किया था। फिर उस, फिर रखने के बाद वह दोबारा इसी प्रक्रिया को दोहराता है, वह दोबारा जाता है और दूसरे गुटके को उठाकर लाता है और स्टार्टिंग जो रेखा है वहां पर रख देता है, स्टार्टिंग जो लाइन है वहां पर रख देता है। और इसमें इन दोनों का समय नोट कर लिया जाता है अलग अलग, जिसमें सबसे कम समय लगता है, जिस गुटके को उठाने में सबसे कम समय लगता है उस समय को इसका स्कोर मान लिया जाता है। देखिए दोस्तों, अगला क्या है? स्टैंडिंग बोर्ड कूद। ठीक है दोस्तों, स्टैंडिंग बोर्ड कूद, इसे अब हम देखते हैं, एक पिक्चर के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों इसमें क्या किया जाता है, इसमें एक टेक ऑफ लाइन लगा दी जाती है। ठीक है दोस्तों, और उसी के पीछे क्या किया जाता है, जो परीक्षार्थी होता है उसे खड़े होने का निर्देश दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, और परीक्षार्थी इस अवस्था में किस अवस्था में खड़ा होगा, वह अपने दोनों पैरों को थोड़ा सा खोल कर, देखिए इसके दोनों पैरों के बीच में थोड़ा गैप है यहाँ पर, दोनों पैरों को थोड़ा सा खोल कर अपने घुटनों को मोड़ कर और आगे की तरफ थोड़ा सा झुका हुआ और अपने हाथों को आगे पीछे हिलाता हुआ झुलाता हुआ। ठीक है दोस्तों, इस अवस्था में परीक्षार्थी यहाँ पर खड़ा होगा टेक ऑफ लाइन के पीछे। ठीक है दोस्तों, और फिर उसे एक लंबी कूद लगाने के लिए कहा जाता है और परीक्षार्थी इसी लंबी कूद लगाने के लिए कहा जाता है और परीक्षार्थी लंबी कूद लगाता है और उसी के और परीक्षार्थी को तीन बार कूदने का अवसर दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, और उसमें क्या, उसमें जो स्कोर का निर्धारण किस प्रकार से होगा, जिस स्थान पर परीक्षार्थी कूदेगा उसका जो सबसे पिछला हिस्सा, चाहे वह कपड़ा हो उसका, चाहे वो उसका पैर हो, हाथ हो, शरीर का कोई भी अंग हो, कुछ भी हो, अगर उससे जुड़ा हुआ कुछ भी सबसे पीछे जो भी होगा उसी को वहां नो, उसी को वहां पर मार्क कर लिया जाए। जैसे कि यहाँ पर यह कूद रहा है, यहाँ पर कूद गया है वो, पर उसके जो उसका हाथ है वो यहाँ पर रखा गया। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो कूदा है उसे इसकी कुदाई नहीं मानी जाएगी, बल्कि यहाँ पर जो उसके पीछे की तरफ जो उसका हाथ रह गया है, मान लीजिए यहाँ पर हाथ रह गया उसका, तो यहाँ पर इतने इतने तक वहां इतने तक वह कूदा है यह माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, कूदने का जो डिस्टेंस है वह इतना माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, ना कि इतना जहां तक वह उसके पैर आए हुए हैं, बल्कि जो पीछे का हिस्सा होता है उसे माना जाता है, जहां पर वो स्पर्श करता है पीछे का हिस्सा मैदान को, उसे ही वहां तक नोट कर लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, और तीन बार कूदने का अवसर दिया जाता है, तो तीनों में से जो भी बेस्ट होता है, जो भी अच्छा होता है, उसी को उसका स्कोर मान लिया जाता है। अगला है पचास गज की दौड़। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है, एक, यह एक तीव्र गति की दौड़ भी कही जा सकती है इसे, पर, परंतु इसका नाम क्या है, पचास गज की दौड़। इसमें क्या होता है, इसमें जो परीक्षार्थी होता है उसे तेज गति से दौड़ दौड़ने का निर्देश होता है। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या किया जाता है, जो मैदान होता है वह कितना होना चाहिए, मैदान की जो जहां पर परीक्षार्थी दौड़ने जा रहा है वह पचास गज का होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, और जो मैदान है उसमें दो समांतर रेखाएं खींच दी जाती है। मान लीजिए दो समांतर रेखाएं खींच दी गई है और एक यहाँ पर टेक ऑफ लाइन लगा दी जाती है। यहाँ पर क्या किया जाता है, प्रारंभिक रेखा, एक रेखा खींच दी जाती है। यहाँ पर ये स्टार्टिंग लाइन होती है, प्रारंभिक रेखा होती है, इसी के पीछे क्या होता है, परीक्षार्थी होता है। मान लीजिए परीक्षार्थी ये इसी लाइन के पीछे होगा। और जो पचास गज की पचास गज की दूरी के बाद, मान लीजिए यहाँ पे पचास गज की दूरी खत्म हो रही है तो इसके बाद भी एक लाइन होती है, ठीक है दोस्तों, वह इसके समांतर होती है। तो पर, जो परीक्षार्थी है उसे निर्देश मिलते ही वह क्या करता है, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी दौड़ने की कोशिश करता है और दौड़ने उतनी ही जल्दी प्रारंभिक रेखा से अंतिम रेखा को पार करने की कोशिश करता है। तो परीक्षार्थी क्या करता है, जितना जल्दी हो सके वह इस अवस्था से यहाँ पर आने की कोशिश करता है, ठीक है दोस्तों। जितनी देर में वह प्रारंभिक रेखा से अंतिम रेखा में जाने का समय लेता है उतना समय नोट कर लिया जाता है और उसी के आधार पर से नंबर दिए जाते हैं, ठीक है दोस्तों, उसी के आधार पर से स्कोर तय होता है। दोस्तों अगला है छह, अगला है 600 गज की दौड़ या पैदल चाल। दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें जो दौड़ने का जो स्थान होता है वह 600 गज का होता है, ठीक है दोस्तों। इसे पैदल चाल भी कहा जाता है। इसमें क्या किया जाता है, जो परीक्षार्थी होता है वह प्रारंभिक रेखा से पीछे होता है, ठीक है दोस्तों। परीक्षार्थी प्रारंभिक रेखा से पीछे होता है और उसे निर्देश मिलते ही वह दौड़ना प्रारंभ करता है या फिर चलना प्रारंभ करता है, ठीक है दोस्तों। मतलब कि वह तेज तीव्र गति वाले दौड़ नहीं कर रहा है, इसमें वह सामान्य चाल से थोड़ा सा ज्यादा चल रहा है, ठीक है दोस्तों। तो वह इसी पैदल चाल, इसीलिए इसे पैदल चाल भी कहा गया है, मतलब कि तीव्र गति वाली दौड़ ना करके सामान्य अवस्था में जिस प्रकार से चलते हैं उससे थोड़ा सा अधिक तेज चलना होता है इसमें, ठीक है दोस्तों। तो इसमें परीक्षार्थी क्या करता है, जितनी जल्दी हो सके वह क्या करता है, प्रारंभिक रेखा से अंतिम रेखा को पार करता है और उस समय को नोट कर लिया जाता है जितनी देर में वह प्रारंभिक रेखा से अंतिम रेखा को पार करता है, ठीक है दोस्तों, और वह उसका स्कोर मान लिया जाता है। इसी के साथ जो AAPHER टेस्ट है वह ये है समाप्त होता है, ठीक है दोस्तों। तो AAPHER टेस्ट की जो विधि है वह छह प्रकार की है, तो इस प्रकार से AAPHER टेस्ट किया जा सकता है।